Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 english की poem The Voice of the Rain, जिसको लिखा है वॉल्ट विटमैन ने। तो वॉल्ट विटमैन की बहुत सारी पोम्स है और काफ़ी एक अच्छा सा मैसेज देते हैं ये अपनी पोएम के थ्रू। अब इसमें ये क्या करने वाले हैं, थोड़ी अलग सी भी होती है इनकी पोएम। तो इस अलग सी पोएम में ये क्या करें, ये ना रेन से बातें करेंगे, यानी कि बारिश हो रही है और ये बारिश से खूब सारी बातें करने वाले हैं। तो कॉन्वर्जेशन मिले बनेगी इनकी और बारिश के बीच में, और क्या कॉन्वर्जेशन है वो हम इनकी पोएम में पढ़ेंगे। तो पहली लाइन से स्टार्ट करते हैं हम, और वर्ड मीनिंग आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, जो जो डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग बहुत सारे हैं इस पोएम के अंदर, ठीक है। तो वो बोलते हैं, and who art thou said I to the soft falling shower. Thou मतलब होता है यू, ठीक है। तो वो पूछते हैं रेन से, हु आर यू, तुम कौन हो। सेड आई, आई कौन है यहाँ पे, हमारे पोएट है। To the soft falling showers, soft falling shower क्या है, रेन है। तो आप ऐसे लिखते रहो अपनी एनसीईआरटी में, आई कौन हो गए, हमारे पोएट हो गए, ठीक है। हु आर्ट दाउ मतलब क्या है, एंड हु आर यू, मैंने पूछा किससे, रेन से पूछा मैंने। With strange tale gave me an answer as here translated. फिर वो कहते हैं कि मुझे भी बड़ा अजीब लगा। विथ स्ट्रेंज, स्ट्रेंज मतलब अजीब होता है। विथ स्ट्रेंज टू टेल, हमें उन्हें हमें बताते हुए अजीब लग रहा है कि रेन को जब उन्होंने पूछा तुम कौन हो, तो रेन ने उन्हें जवाब दे दिया, ठीक है। तो and who are you said I to the soft falling showers with strange to tell give me an answer as here translated. तो विथ स्ट्रेंज टू टेल, उन्हें भी अलग लग रहा है बताते हुए, वो कह रहे हैं बट हाँ उसने मुझे जवाब दिया रेन ने, और जो जो रेन ने मुझे जवाब दिया था मैंने यहाँ पे ट्रांसलेट कर दिया है, ठीक है। तो ये दोनों जो लाइंस थी ये पोएट ने कही है। अब ये वाली जो लाइन है ये रेन कह रही है, ठीक है। तो ये रेन कहेगी। रेन क्या कहती है, I am the poem of earth, कि मैं अर्थ की पोयम हूँ, ठीक है। Said the voice of the rain, eternal I rise. Eternal मतलब क्या होता है, नेवर एंडिंग, कि मैं हमेशा चलती रहूँगी। आई राइज इम्पालेबल, इम्पालेबल मतलब कि कोई ऐसी चीज़ जिसे आप डिस्क्राइब ना कर पाओ, पता ही ना चले आपको, जो है रेन राइज करती है। Out of the land and the bottomless sea, out of the land, land से बॉटमलेस सी से। अब इसका मतलब क्या होगा इस यहाँ पे इवेपोरेशन का प्रोसेस बता रही है रेन कि मैं ओरिजिनेट कैसे होती हूँ। जैसे हमने पढ़ा है कि लैंड से और जो सी होता है, रिवर हो गई, इन सब जगहों से जो पानी होता है वो इवेपोरेट होके ऊपर जाता है, फिर बादल बनते हैं, फिर वापस से बारिश होती है। तो इसी प्रोसेस को पोएम फॉर्म में जो है रेन खुद कह रही है कि मैं पोएम हूँ अर्थ की। एटर्नल आई राइज, एटर्नल है रेन, ठीक है। It will never stop raining. अगर हम वाटर को जो है ओवर यूज़ ना करें तो वाटर का तो एक हमारा इतना एसेंशियल है हमारी लाइफ के लिए, और जो गॉड है उन्होंने हमारे को एज अ कैसी रिसोर्स दी है वो कि वो रिचार्ज हो जाएगी। अगर हम वाटर का ओवर यूज़ ना करें तो पानी कभी ख़त्म नहीं होगा अगर हम ओवर यूज़ नहीं करेंगे तो, क्योंकि it is rechargeable. Bottomless sea से, हर जगह से, लैंड पे से पानी जो होता है इवेपोरेट होके ऊपर जाता है, फिर बादल बनते हैं, फिर बारिश होती है, तो ये साइकिल तो चलती रहेगी। वो तो हमारी गलती है ना, हम ओवर यूज़ कर रहे हैं। तो वो कहती है एटर्नल आई राइज, कि मैं एटर्नल हूँ, मैं नेवर एंडिंग हूँ।
Out of the land and the bottomless sea. Impalpable मतलब which can not be, you need not describe कि कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये ऐसे क्यों ऊपर जा रही है, इवेपोरेशन के लिए जा रही है, वी नो, बट स्टिल जो आप देख भी नहीं सकते हो, आपको पता चलता है कभी इवेपोरेशन हो रहा है, कुछ समझ में आएगा कहीं पे जाके आपको क्या दिखाई देंगी ऐसे ज-, जाते हुए? नहीं दिखता नहीं है, but this is happening all over us. हर जगह कहीं ना कहीं इवेपोरेशन का प्रोसेस चल रहा होगा, हमें नहीं दिखेगा, बट नेचर अपना जो है प्रोसेस ऑनगोइंग रखता है, नेचर में हर कुछ होता रहता है, ठीक है। तो ये हुआ हमारा फर्स्ट स्टैंजा। आगे पढ़ते हैं, upward to heaven whence vaguely form. तो अब रेन आगे बताती है कि मैं जो है बॉटमलेस सी से कहाँ जाती हूँ, अपवर्ड टू हेवन, हेवन मतलब ऊपर जाती हूँ मैं, वेंस वेगली फॉर्म, वेंस मतलब है यहाँ पे वेयर, ठीक है। तो हेवन में ऊपर जाके वहाँ पे जाके मैं क्या बन जाती हूँ, वेगली सा कुछ बन जाती हूँ। वेग आपको पता है मतलब कोई चीज़ जो क्लियरली ना बनी और क्लियरली ना बने हुए होते हैं हमारे बादल। जैसे हम कभी बादल को देखते हैं ना तो कहते हैं अरे ये चूहा दिख रहा है, ये देखो भैया यहाँ पे ऐसे कुछ कार्टून बने हुए दिखते हैं हमारे को। कभी हम कहते हैं ये चिड़िया दिख रही है, ये इंसान बना दिख रहा है। बादलों के अंदर हमें कोई कोई अलग अलग चीज़ें दिखती है अपने परसेप्शन के हिसाब से। तो वही चीज़ वो बता रही है हमारे को रेन कि फिर मैं हेवन में जाती हूँ और वहाँ पर वेग से स्ट्रक्चर बना देती हूँ जिनको हम क्लाउड कह सकते हैं। All together change and yet the same. और जब मैं क्लाउड बन जाती हूँ तो मैं बिल्कुल चेंज हो जाती हूँ। पहले मैं वाटर ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में थी, अब मैं बिल्कुल एक क्लाउड की फॉर्म में आ चुकी हूँ, मैं चेंज हो चुकी हूँ, बट वो मैं ही हूँ, मैं सेम हूँ अभी भी। तो आप रेन का नेचर देख रहे हो, रेन का नेचर कैसे चेंज होता रहता है। पहले वो इवेपोरेटेड वाटर बन गया, फिर वो क्लाउड बन गया, क्लाउड से फिर वाटर ड्रॉपलेट्स बन के आता है, तो उसका नेचर चेंज होता रहता है, ठीक है, स्टेट चेंज होती रहती है, बट वो है हमारी रेन ही, ठीक है। I descend to lave the drought's atomies, dust layers of the globe. तो अब क्या बता रही है वो कि अब यहाँ पे उसने अपना फॉर्मेशन बता दिया रेन ने कि मैं क्लाउड बन चुकी हूँ। फिर क्लाउड बनने के बाद वो बताती है I descend to lave. Descend मतलब होता है केम डाउन, नीचे आना, और लेव मतलब होता है वॉश करना। तो देखो खुद ही बता दिया उसने कि जब मैं क्लाउड बन जाती हूँ तो उसके बाद मैं फिर से नीचे आती हूँ वॉश करने के लिए ड्रॉट्स को। ड्रॉट यानी कि जहाँ पे सूखा पड़ा होता है तो उसको हटाने के लिए, एटमीज यानी कि स्मॉल पार्टिकल्स को, यानी धूल वूल जो हो जाती है उसको वॉश करने के लिए, और डस्ट लेयर को वॉश करने के लिए ग्लोब पे से। कभी आपने बारिश होने के बाद देखा है मौसम और माहौल कैसा होता है, ऐसा लगता है सब कुछ धुल चुका हो, पत्ते भी ऐसे लगते हैं लाइट ग्रीन कलर के बिल्कुल साफ हो जाते हैं। आसपास में भी अगर आप एटमॉस्फेयर देखोगे तो क्लियर दिखता है क्योंकि डस्ट की लेयर हट चुकी होती है। तो यही बात रेन कह रही है कि मैं जब बादल बन जाती हूँ उसके बाद आई डिसेंड टू जो है wash the drought's atomies dust layers of the globe, ठीक है। And all that in them without me was seeds only latent unborn. और अब लास्ट में जो है रेन बताती है हमें कि अगर वो नीचे नहीं आती, मतलब कि अगर वो जो है अर्थ पे नहीं आती, अगर बारिश नहीं होगी तो क्या हो सकता है। और वो बारिश होती किस लिए, सो that जो है जो सीड्स हो गए, जो लैटेंट है, जो अनबॉर्न है, यानी कि जो अभी तक जगह नहीं है, लैटेंट मतलब क्या होते हैं हिडन, बरीड है, वो अनबॉर्न है, तो वो बॉर्न नहीं होंगे जब तक रेन नहीं आएगी। यहाँ से मतलब है वो खेत, वो फसलें जो बारिश के आने का इंतज़ार करती हैं, वो बीज जो मिट्टी के अंदर हिडन है, बरीड है, वो बारिश का इंतज़ार करते हैं कि कब बारिश की बूंदें आएंगी और वो जो है एक पेड़ में बदल जाएंगे, वो एक क्रॉप में बदल जाएंगे। तो वो कह रही है मैं किसके लिए आती हूँ, मैं बारिश किस के लिए आती हूँ, मैं अर्थ के लिए आती हूँ, ड्रॉट हटाने के लिए आती हूँ, धूल मिट्टी हटाने के लिए आती हूँ, अर्थ को पूरा वॉश करने के लिए आती हूँ, साथ ही के साथ में मैं उन सीड्स के लिए आती हूँ जो लैटेंट है, लैटेंट मतलब बरीड है, हिडन है, सैंड के नीचे है, सॉइल के नीचे है और वो अनबॉर्न है, अभी वो बॉर्न नहीं हुए हैं। मैं अगर पानी आ जाएगा तो ऑब्वियसली फिर वो सनलाइट भी होगी एंड then वो बॉर्न हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हमें रेन बताती है सेकेंड स्टैंजा में कि वो है कौन, ठीक है। And forever by day and night I give back life to my own origin and make pure and beautify it. अब वो फाइनली क्या कहती है, फॉर एवर, हमेशा मेरा यही काम है, रात दिन, I give back life to my own origin, मेरे ओन ओरिजिन को मैं फिर से लाइफ देती हूँ। अब हमारी रेन का ओरिजिन क्या है, अर्थ। कहाँ से निकली है रेन, वाटर ड्रॉपलेट से इवेपोरेट होकर कहाँ से जा रहे हैं, अर्थ से ही तो जाने हैं, ठीक है। और वो वापस आके अर्थ को ही रेजुविनेट करती है। देखा है ना आपने, धरती कितनी खुश होती है जब बारिश आती है, हर जगह पेड़ पौधे सब वॉश हो जाता है, कितना सुहाना सा मौसम होता है। और रेन कितनी ज़रूरी है, वाटर कितना ज़रूरी है हमारे लिए, वी ऑल नो, वाटर के बिना हमारी लाइफ नहीं एग्जिस्ट कर सकती है। तो वो कह रही है कि I give back life to my own origin. Originate भी रेन जो है धरती से हुई है और आके गिव बैक लाइफ, अगर रेन नहीं होगी तो वी कैन नॉट सर्वाइव। तो अपने ही ओरिजिन को सर्वाइव करवाती है रेन। तो ये वो हमें बताती है और प्योर भी करती है और ब्यूटीफाई भी। ऐसा थोड़ी सिर्फ खाली हम पानी पीते नहीं, it makes everything pure, it makes everything beautiful, ठीक है। For song issuing from its, अब जो है, अब ये जो ये वाली लाइन्स है ना जो ब्रैकेट में लिखी हुई हैं, अब ये हमारे जो है पोएट ने लिखी है, ठीक है। यहाँ तक रेन ने बता दिया भाई मैं ये हूँ। अब हम आगे पढ़ते हैं वो लाइन है जो पोएट ने की है। पोएट कहते हैं for song issuing from its birth place after fulfilment and wandering, ragged on unragged duly with love returns. तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ वो क्या कहना चाह रहे हैं। पोएम आपके यहाँ पे कंप्लीट है। ये जो ब्रैकेट में लाइन्स है, अब यहाँ पे पोएट क्या करते हैं, रेन का कंपैरिजन एक सॉन्ग से या एक पोएम से करते हैं, जो पोएम वो खुद भी लिख रहे हैं या जो सॉन्ग्स होते हैं, म्यूजिक जो होता है उससे कंपेयर करते हैं। तभी उन्होंने जो रेन है उसको पोएम ऑफ अर्थ भी बोला था, कंपैरिजन करा था उन्होंने, जो है कहा कि पोएम ऑफ अर्थ है रेन। अब वो ऐसा क्यों कहते हैं, वो कहते हैं जैसे एक सॉन्ग होता है ना, एक आर्टिस्ट जब कोई सॉन्ग लिखता है, जब कोई सॉन्ग बनता है, कोई म्यूज़िक बनता है, जैसे किसी ने पोएम लिखी है अगर कोई, तो वो भी इसी तरीके का काम करती है जैसे रेन करती है। For song issuing from its birth place, song को लिखता कौन है, एक राइटर लिखेगा, म्यूज़िक कंपोजर बनाएंगे उसको, म्यूज़िक को, पोएम राइटर पोएम लिखेगा, ठीक है।
After fulfilment wandering ragged or unragged फिर जब कोई भी पोएम लिख रहा है, अगर कोई या किसी ने कोई गाना बनाया है तो वो भी ऑल ओवर द वर्ल्ड घूमेगा। जैसे कोई गाना अगर आज के ज़माने में भी लॉन्च होता है तो पूरे वर्ल्ड में पता है, कुछ लोग सुनेंगे उसे, कुछ लोग नहीं सुनेंगे उसे, किसी लोगों को अच्छा लगेगा वो सॉन्ग, किसी को नहीं लगेगा अच्छा। रेग्ड और अनरेग्ड, रेग्ड मतलब होता है केयर करना, अनरेग्ड होता है ना केयर करना। ड्यूली विद लव रिटर्न अभी समझाती हूँ आपको क्या है। तो पोएट ने यहाँ पे अब रेन का कंपैरिजन करा है अपनी लिखी हुई पोएम से या गानों से। वो कहते हैं जैसे रेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेचर के लिए और ह्यूमन एग्जिस्टेंस के लिए, सेम इज़ म्यूज़िक। हम इंसान के लिए म्यूज़िक भी वैसे ही वर्क करता है। और जैसे रेन अपने ओरिजिन से ही निकलती है और वापस आ जाती है ओरिजिन के पास, वैसा ही म्यूज़िक और पोएम्स काम करती हैं। एक राइटर जब उन्हें लिखता है तो वो पूरे वर्ल्ड के पास होती है कि वो उन्हें सुने या ना सुने, उनकी मर्ज़ी है। और फिर वो वापस उस राइटर को आके एक सुकून महसूस कराती है। जब क्योंकि जब भी अगर कोई राइटर या म्यूज़िक कंपोजर या सॉन्ग राइटर सॉन्ग लिखते हैं तो ऑब्वियसली उन्हें भी एक पीस ऑफ माइंड बहुत ज़्यादा मिलता है, चाहे लोग पसंद करें या ना पसंद करें, एक सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट होता है, एक हैप्पीनेस होती है उस इंसान के अंदर, ठीक है। और जो लोग सुनेंगे उन्हें तो बहुत ही अच्छा लगेगा, जो इस पोएम को पढ़ के उन्हें अच्छी लगी उन्हें ब्यूटीफुल फील होगा। वैसे ही जैसे रेन जब आती है तो पूरी अर्थ ब्यूटीफुल हो जाती है, वैसे ही हमारी सोल को ब्यूटीफुल बनाता है, हमारी सोल को एनरिच करता है म्यूज़िक। तो यही चीज़ वो कह रहे हैं कि जैसे रेन है अर्थ के लिए, वैसे एक ह्यूमन के लिए, एक ह्यूमन मैनकाइंड के लिए म्यूज़िक भी ऐसी वर्क करता है। जैसे रेन आने पे अर्थ बिल्कुल रिफ्रेश रेजुवनेट हो जाती है, वैसे ही म्यूज़िक, सॉन्ग, पोम्स से हमारा माइंड और हमारी बॉडी, हमारी सोल जो है रिलैक्स हो सकती है और रेजुवनेट हो सकती है। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं for song issuing from its birth place after fulfilment wandering ragged or unragged duly with love returns. तो जिस तरीके से सॉन्ग होता है, जिस तरीके से पोएम होती है, वैसे ही सॉन्ग होता है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया रेग्ड और अनरेग्ड मतलब क्या है, केयर्ड फॉर और not care for. It doesn't affect the rain not the poet if someone listen to the rain और नॉट. तो अब वो पोएट लास्ट मतलब ये है, रेन आ रही है, कोई बैठ के रेन को सुन रहा है या नहीं, या कोई पोएम की जो हमारे पोएट है उनकी पोएम को पढ़ रहा है या नहीं, उन्हें उस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। उन्होंने एक पोएम लिखी, उन्हें वो चीज़ खुद में बहुत अच्छी लगती है। कोई तारीफ़ करे आके अरे सर जी आपकी पोएम बहुत बढ़िया लगी, उन्हें ये नहीं चाहिए। किसी ने सुनी हो अच्छी लगी तो भी ठीक है, नहीं सुनी हो, नहीं देखी हो, नहीं पढ़ी हो तो भी ठीक है। उन्होंने लिखा है वो उनके लिए सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट है। सेम इज़ रेन, रेन आएगी अपना काम करेगी, कुछ लोगों को रेन पसंद नहीं होगी, रेन को उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो विद दिस ये पोएम पूरी कंप्लीट हो गई है। अब अगर आपको इस रेन, अ, पोएम की प्रॉपर जो है, अगर आपको लिटरेरी डिवाइसेस चेक करने हैं तो आप नेक्स्ट वीडियो जाके चेक कर सकते हो, वहाँ पे मैं एक एक को समझा दूंगी। और अगर इस पोएम के important question notes, summary video देखनी है, या फिर अगर हैंड रिटन नोट्स चाहिए, समरी चाहिए इस वाली पूरी पोएम की या english के किसी भी चैप्टर की, तो उसके लिए आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी देख सकते हो। सारा स्टडी मटेरियल अपलोड हो चुका है, तो you can go and check it. तो मैं चलती हूँ, bye bye, take care and best of luck.